नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है आज एक फरवरी है साल के दूसरे महिने का ये पहला दिन इतिहास में अपनी एक खास जगह रखता है आज के दिन देश दुनिया में ऐसे कई घटनाए हुई थी जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है तो आएए नज़र डालते हैं आज के इतिहास पर दिल्ली में सेंट स्टेफन्स कॉलेज के स्थापना आज के दिन एक फरवरी 1881 को हुई थी सेंट स्टेफन्स दिल्ली का सबसे पुराना कॉलेज है शुरुआत में ये कलकत्ता यूनिवर्स्टी से एफिलियेटेड था शुरू में इसमें सिर्फ पाँच स्टूडेंट्स और तीन फेकल्टी मेंबर थे 1922 में ये दिल्ली विश्व विध्याले से एफिलियेटेड हो गया देश के पहले रास्ट्रिये रेल संग्राले के स्थापना आज के दिन एक फरवरी 1977 में नईदिल्ली के चाड़क के पूरी में हुई थी रास्ट्रिये रेल संग्राले में रेलवे के विकास की यात्रा के सभी पड़ावों को बड़े जदन से सही जा गया है ये लगभग 10 एकर से अधिक के शेत्र में फैला हुआ है ब्रिटेन में आधे पैसे यानि हाफ पैनी का सिक्का आज के दिन एक फरवरी 1984 में बंद कर दिया गया था दरसल इस सिक्के के निर्माण पर जितना खर्चाता था वो इसके मूले से कहीं ज्यादा था ब्रिटीश दसमलव हाफ पैनी सिक्का फरवरी 1971 में दसमलव के समय पेश किया गया था आज से 19 साल पहले एक फरवरी 2003 को अंतरिक्ष से वापिस लोटते हुए अमेरिका का अंतरिक्ष यान कोलंबिया प्रिथ्वी के वातावरण में आते ही दुरगटना ग्रस्थ हो गया था इस हादिसे में भारत की महिला अंतरिक्ष यात्री कलपना चावला समेत सभी साथ अंतरिक्ष यात्रियों की मौत हो गई थी फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए One India हिंदी के साथ